निधिवन को दुनिया की सबसे रहस्तेमई जगाउं में से एक माना गया है वो इसलिए क्योंकि उस धाम में एक देव्य चमतकार का दावा दुआ पर यूग से चला आ रहा है दिन भर तमाम लोग निधिवन में आते हैं लेकिन शाम ढलते ही निधिवन को बंद कर दिया जाता है देखिए निधिवन के आखरी घंटों का सफर समाचार सिटी 24 की टीम निधिवन पहुंची देखा गया कि पेडों की शाखाए मानों ऐसी लग रही थी जैसे गूपियां रास करने को तयार हो स्थाने लोगों का मानना है कि ये वही स्थान है जब अगवान कृष्ण आज भी आते हैं और हर रात यहां आकर रास लीला करते हैं निदि वन शब्द दो शब्दों निधी और वन से मिलकर बना है निधी का अर्थ है खजाना और वन का अर्थ है जंगल ये जगा घना और हरा जंगल है जिसमें सेकडो पेड़ है ये पेड़ अपने आप में काफे अनुखे हैं क्योंकि अच्छी जड़ो और शाखाओं के होने के बाद भी ये सभी पेड़ खोकले हैं फिर भी ये जंगल पूरे साल हरे भरे रहते हैं अब सोच रहे होंगे कि आखर वास्तव में किसी ने कभी यहां अंदर जाकर ये देखने की कोशिश नहीं की होगी कि आखर वहारात को होता क्या है आपको बता दे कि बहुत से लोग ये कोशिश कर चुके हैं लेकिन स्थाने लोगों की माने तो जो भी रात को रासलीला देखने की कोशिश करता है वो या तो अपना मानसिक संतुलन खो बैठता है आखिरकार हमारी मुलाकात मंदर के पुजारी से हुई उन्होंने क्या कहा सुनिये पर निकाल दिया जाएगा इपिर यहां के जो मंदर कमेटी के गाड़ है उनके द्वारा यहां पर चेकेंग होती है किसी को भी अंदर परवेश नहीं मिलता है उसके बाद में मंदर के तारे लगा दिये जाते हैं फिर सोबे आके देखते हैं जैसे आपने देख रहे हैं अभी जैसे बंदर अभी बहुत कम हो गए हैं दिन में आप आएंगे तो यहां लाकों की अजाद में बंदर रहते हैं अभी एक भी बंदर नहींगे अभी जैसे आ ु姐 integrity के लियुक वह जाते हैं यहां पर दर्सं करने के लिए आते हैं तो उनिके सामने बन साथ डाल और पोरे तेन पूरे दिन big अप देखो गप कुछ लोगों का ये भी कहना है कि रात के समय जंगल के पेड़ गोपियों के रूप में बदल जाए जाते हैं जबकि कुछ लोगों का माना है कि पेड़ भगवान कृष्ण की 16,000 पत्नियां हैं जो हर रात जीवित हो जाती हैं